आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि धातु का एक छोटा गोला जिस पर प्लस क्यू आवेश है, एक बडेंअनावेशितधातुके गोलेकीगुहिकामेंरखा है, जैसाकि चित्रमे दर्शाया गया है। ठीक है, तो एक ये प्लस क्यू आवेश है जो कि एक ये बडेंअनावेशित गोलेकीगुहिकामेंरखा हुआ है। ठीक है, कह रहा है बिंदु P1 व P2 पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान गाउस के नियम से ज्ञातकीजिए। यानी इस P1 और इस P2 पर हमें क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम बिंदु P1 पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इस P1 पर एक काल्पनिक क्या करेंगे, एक काल्पनिक गोला या कहें गॉसियन पृष्ठ की कल्पना करते हैं। ठीक है, इस प्रकार से हम यहाँ पर एक गॉसियन पृष्ठ खींचेंगे जिसकी त्रिज्या क्या होगी, R1 होगी। ठीक है, तो इस गॉसियन पृष्ठ से जो गुजरने वाला फ्लक्स होगा, ठीक है, इस गॉसियन पृष्ठ से जो गुजरने वाला फ्लक्स होगा वो क्या होगा, हमारा होगा E vector dot S vector. ठीक है, अगर हम बहुत छोटी सी जगह से निकलने वाला अगर फ्लक्स देखें तो डी फाई क्या होगा, ई डॉट डी एस होगा। ठीक है, तो अगर हम इस बिंदु पर बात करें, ठीक है, इस बिंदु पर बात करें तो इस पर ई का जो मान होगा वो धन से दूर होगा। ठीक है, यानी कि कुछ इस प्रकार से ई वेक्टर इस प्रकार से होगा। और ds जो यहाँ पर अगर हम छोटा सा एलिमेंट जो लिए वो ds है, तो उसका जो क्षेत्रफल सदिश होगा वो भी इसी दिशा में होगा। यानी कि E और ds के बीच जो कोण बन रहा है यहाँ पर वो क्या बन रहा है, थीटा बराबर जीरो डिग्री बन रहा है। यानी कि दोनों क्या है, एक ही दिशा में है। ठीक है, दोनों एक ही दिशा में है। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो फाई बराबर क्या आ जाएगा, डी फाई बराबर क्या आ जाएगा, डी फाई बराबर हमारे पास आ जाएगा E D S cos theta, dot हटता है तो क्या आता है कॉस, और थीटा है, थीटा कितना है हमारे पास जीरो डिग्री, क्योंकि दोनों एक ही दिशा में। तो इस छोटे से जो एलिमेंट है, ठीक है, इस छोटा सा जो भाग है जो ds है, उससे जो गुजरने वाला फ्लक्स होगा वो क्या होगा, ई डी एस होगा। ठीक है, तो ये जो हमने पूरा गॉसियन पृष्ठ यहाँ पर खींच रहे हैं, ठीक है, उससे जो गुजरने वाला फ्लक्स होगा, ठीक है, उससे गुजरने वाला जो फ्लक्स होगा या कहें जो कुल फ्लक्स होगा आर वन त्रिज्या के गॉसियन पृष्ठ से, वो कैसे हम निकालेंगे, इसका समाकलन करके। ठीक है, यानी कि डी फाई बराबर क्या हो जाएगा, ई और इसका समाकलन ds का। तो फाई बराबर क्या हो जाएगा? ई ds मतलब इस पूरे पृष्ठ का समाकलन जब हम करेंगे तो क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल। क्षेत्रफल किसका? इस गोले का, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? चार पाई आर वन का स्क्वायर, ठीक है। ds जो होगा उसका समाकलन होकर क्या क्या हो जाएगा? इस पूरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। और गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है? चार पाई आर स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ पर जो त्रिज्या है वो आर वन है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो ई का मान आ गया वो क्या आ गया? ई बराबर आ गया फाइव बटे चार पाई आर वन स्क्वायर, ठीक है। तो इसको हम लोग नाम दे दे रहे हैं समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब हम लगाते हैं गॉस का नियम, ठीक है। तो गॉस के नियम के अनुसार, गॉस के नियम से क्या हम लोग जानते हैं कि किसी भी पृष्ठ से गुजरने वाला जो फ्लक्स होता है, ठीक है, वो उससे संबंधित फ्लक्स, उससे संबंधित जो फ्लक्स होता है उसका एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा क्या आ गया? फाई का मान आ गया। तो इस फाई का मान हम लोग क्या करेंगे? ऊपर अपनी समीकरण में रख देंगे। तो समीकरण नंबर एक से, ठीक है, समीकरण नंबर एक से, तो यहाँ से हमारा जो ई का मान है, विद्युत क्षेत्र का जो मान है P1 बिंदु पर, ठीक है, वो क्या आ जाएगा? वो आ जाएगा एक बटे चार पाई, ठीक है, R one square into phi की जगह क्या रखना है? Q बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो इसको हम लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ई बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट को पहले लिख दिया और Q बटे आर वन स्क्वायर. तो P1 बिंदु पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी वो हमारी ये हो जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं P2 बिंदु पर, ठीक है। तो P2 बिंदु जो है वो धातु के हमारे भीतर है, ठीक है। तो P2 बिंदु जो है वो क्या है? धातु के भीतर है, ठीक है। धातु के भीतर होने के कारण जो P2 बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान है वो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा? क्योंकि जो हमारी धातु होती है उसके हर बिंदु पर, ठीक है, धातु के अंदर जितने भी बिंदु होंगे वहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होता है? जीरो होता है, क्योंकि उसका परावैद्युतांक जो होता है वो बहुत ही ज्यादा माना जाता है, ठीक है, या कहें अनंत माना जाता है। तो परावैद्युतांक इस जगह पे लिखा जाता है तो एक बटे अनंत क्या होता है? जीरो होता है। या सीधे सीधे हम लोग याद रखेंगे कि कभी भी जब भी कोई बिंदु धातु के अंदर दिया होता है तो वहाँ पर उसकी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता वहाँ पर क्या होती है? शून्य होती है। तो P2 बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमारी शून्य आएगी और P1 बिंदु पर, ये कहाँ पर है? P1 बिंदु पर है, ये यहाँ वहाँ पर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर वन स्क्वायर से दी जाएगी। यही हमसे पूछा गया था। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।